नमस्कार, मैं हूँ दिव्यात अवर, हिंदी विभाग से, आज हम बात करेंगे हिंदी कहानी का उद्भव और विकास कैसे हुआ, तो पहला बिंदू हम यह देखते हैं कि हिंदी कहानी क्या है, तो कहानी जो है, वो साहित्य की सबसे पुरानी विदा है, जो की इसको सुनने के लिए यह जो विदा है, यह प्राचिनकाल से ही भारतिय समाज में चलती आ रही है, और इसका जो माध्यम हुआ करता था, वो लोकरंजन की भावनाएं व्यक्ति के अंदर पैदा करना, जैसे कि हम देखते हैं कि विभिन कहानिया हमारे समाज में प्रशलित रही है, जैसे कि राक्षसों के अत्याचार से संबंदित कहानिया, परिलोग की कहानिया, या हम कह सकते हैं कि पशुपक्षी के रूप में मनुश्य की आवास निकालना, तो इस तरह की कहानिया हैं, वह हमारे सम समाज में प्रश्लीत रही है। और इसका मूल कारण हुआ करता है इससलिए कमाज करना, का मनववनजन देखता हैं। पा vinden मुखद के तरह करना dividend से रहा हैं। लेकिन घुन हम आज समाज में व्याप्ते समय से ऎल However, आज भी लोग कथाएं प्रचलित हैं और इसका मूल उद्वेशे यही है अब हम आगे देखते हैं कि हिंदी कहानी का उद्भव कैसे हुआ तो हिंदी साहिते में दुवेदी यूग मतलब कि 1921 के शुरुवाती दौर में हिंदी कहानी की शुरुवात मानी जाती है इससे पहल दात्मक शैली के रूप में हुआ करता था लेकिन इसलिए दो कहानिया प्रकाश में आए दुवेदी यूग में जैसे कि रामचंदर शुकल 11 वर्ष का समय और बंग महिलाकृत दुलाई वाली तो ये दो कहानियां की रूप में हिंदी कहानी की शुरुवात दुवेदी य ये प्रारंबिक तीन कहानिया थी लेकिन सुववस्तित शैली के रूप में ये कहानिया नहीं थी इसलिए इसे प्रारंबिक कहानी तो माना जाता है लेकिन हिंदी कहानी की पहली कहानी की रूप में इसे नहीं माना जाता है अब हम बात करते हैं कि हिंदी साहिते की प्रथम कहानिया कौन कौन सी रही है और उसके प्रस्तोता कौन से रहे हैं तो सबसे पहले हम प्रस्तोता पर बात करते हैं चार प्रस्तोता हैं रामचंदर शुकल दूसरे हैं बच्चन सिंग तीसरे हैं राजेंदर बाडवालिया और चौते हैं देव शर्मा तो रामचंदर शुकल क कहते हैं कि इंदुमती जो है वो पहली कहानी है और बच्चन सिंग कहते हैं कि परीरने परीरने पहली कहानी है और जो राजेंदर बाडवालिया है राजेंदर बाडवालिया कहते हैं कि जमिंदार का दृष्टांत पहली कहानी है और लास में देव शर्मा जो कहते हैं कि एक प्रकाशित हुई आरंबिक कहानियां कौन कौन सी हैं वो हम देखते हैं छे कहानिया थी जो कि सरस्वती पत्रिका में उस दौर में प्रकाशित हुई थी जैसे रामचंदर शुक्रल का 11 वर्ष का समय, किशोरी लाल गोस्वामी कृत इंदुमती, किशोरी लाल गोस्वामी कृत गुलबाहर, गिर्जादत वाजपई कृत पंडित और पंडितानी दुलाई वाली बंग महिला कृत दुलाई वाली और पंडित वो एक प्लेक की चुड़ैल भगवानन्द कृत तो यह चे कहानिया थी जो कि सरस्वती पत्रिका में उस दौर में प्रकाशित हुई थी प्रेमचंद की कहानि के समराट कही जाते हैं थोड़ा सा हम उनके बारे में जानते हैं कि प्रेमचंद कौन थे उन्होंने क्या कहा कहा कहानी को लेकर वह यह कहते हैं कि सबसे उत्तम कहानी वह होती है जो कि मनोवग्यानिक सत्य पर अधारित होती है उनकी 300 कहानिया मानसरोवर नामक शीर्शक में प्रकाशित है आठ भागो में उनकी जो 1960 में उनकी पहला कहानी संग्रह आया था जो की सोजे वतन के नाम से प्रशलित था सोजे वतन में पांच उनकी उर्दू की कहानिया हम देखते हैं जैसे की इशके दुनिया, हुब्बे वतन, मेरा अनमोल रतन, मेरा प्यारा वतन, शेख मकमूर और सिल्ले मातां उनकी जो पहली कहानी मानते हैं 1915 में वो है सौत, सौत उनकी पहली कहानी है और इससे पहले भी 1910 में एक कहानी उनकी आई थी, बड़े घर की बेटी, तो वो भी उनकी पहली कहानी है इसके आगे हम बात करते हैं कि कहाणी संग्रह यह कौ 싸 है इनका, तो बहुत सारे कहाणी कहाणी संग्रह ंह सब्मूर्ज-ग प्रेम-प्रशून-प्रेम-25, द्वादशी उस तरह से इनकी कहाणी, संग्रे हैं इनकी जो प्रचलित कहानी है बहुत सारे लोगों ने प्रेम चंद कहानी वैसे पड़ी होंगी काफी तो इनकी जो कहानिया चर्चित कहानिया हैं जैसे नमक का दारोगा सजन्ता का अंत, इश्वरिय, नियाय, दुर्गा का मंदिर, बूढ़ी, काकी, शान्ती, और इद गाहा, कफन, बड़े भाई साब, तो ऐसे शत्रंज के महरे, मुक्ति पत, मुक्ति धर्म, ऐसे बहुत सारी कहानिया इनकी जो की प्रशलित हैं, आगे हम बात करते हैं कि प्रे प्रेमचंवयूप के जो कहानीकारा है, जैसे चंदधरव शर्मा गुलेदी, जिनकी तीन कहानिया हैं सुख में जीवन, बुद्धू का काटा, उसने कहा था, जैशंकर प्रसाद, जो की प्रेमचंवयूप के तहनीकारा रहे हैं, इनकी आन्धी पहली कहानी है, छाया कहान संग्रे है इनका इसके अलावा प्रतिधोनी इंद्रावती जो कि इनकी अंतिम कहानी के रूप में हम देखते हैं इससे पहले आंधी भी इनकी कहानी है आगे हम बात करते हैं कि इनकी चर्चित कहानियां कौन-कौन सी है जैशंकर प्रसाद की तो पत्थर की पुकार इनकी कहा नूरी, ग्राम, पुरसकार के बाद चोटा जादूगर ऐसे इनकी कहानिया जैशंकर प्रसाद की चर्चित कहानिया हैं। आगे हम बात करते हैं विंदलाल वर्मा की कहानिय कौन-कौन सी हैं। जैसे शर्नागत, कलाकार का, दंड तो यह इनकी कहानिया है। रादिका रमन प्रसाद सिंग भी प्रेमचंद यूग के कहनिकार कहे जाते हैं और चतुरसेंद शास्त्री भी प्रेमचंद यूग के कहनिकार हैं तो इस तरीके से हम लोगों ने अभी तक यह पड़ा कि कहनी क्या है कहनी की शुरुवात कैसे हुई कौन-कौन सी पतरिका थी जिसमें शुरुवाती दौर में कहानी हम लोगों ने देखी है और पहली कहानी किसे माना जाता है क्या ऐसा कारण था जिसके वज़े से जो श्प्रारारंबिक तीन कहानी आती उसे हम लोगों ने पहली कहानी नहीं माना आगे हम अगले जो वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि प्रेम चंदोतर कहानिकार कौन-कौन से हैं उनकी कहानिया कौन-कौन सी है और विभिन कहानिकार कौन-कौन से हैं प्रेम चंदोतर में अगली वीडियो में हम इस पर बात करेंगे धन्यवाद